Thank you, वाईया. पदा ये कौन है? Delivery boy? पागल है कि इतना बड़ा आदमी boy दिखता है? Delivery man? अब बताओ आप कौन हो? Delivery partner? PS, PSI, bonus, graduate, health insurance, ये सारी चीज़े मिलती है एक employee को. But अगर उसको employee की जगा बोल दिया जाए partner, तो बन गया वो individual contractor and not an employee, कंपणी बचा लेगी करोड़ रुपए. Individual contractor वो होता है, जो जितना काम करेगा, उसको उस हिसाब से payment मिल जाएगा. अगर काम नहीं करेगा, तो कोई दिक्कर नहीं है, और कंपणी का उस पर कोई control नहीं है. और labor laws भी ये बोलते हैं, कि अगर आप किसी भी individual contractor पर अगर supervision या control करते हो, तो वो आपका employee consider किया जाएगा. और पता है क्या, almost सारी apps अपने delivery partners की performance को monitor करती है, उनका dress sense control करती है, तो एक तरह का supervision and control तो हुआ ही, और urban companies तो अपने लोगों को दूसरी company में काम ना करने के लिए contract भी sign करवाती है, बस जब employee benefits की बात आती है, ESI, PF, bonus, graduate, insurance, तो तब वो companies कहते हैं कि ये हमारे employees नहीं है, इस पर Supreme Court में एक PIL जरूर फाइल हुए, जिसका result आना भी बाकी है, खेर LLA employee rights के लिए हमेशा लड़ता रहेगा, आप एक छोड़ा सा काम जरूर करना, कि कोई अगर धूप में आपको कुछ deliver करने आए, तो उसे बस पानी पूछ लेना,